हेलो दोस्तों, तो आज हम देखेंगे कि how to read the newspaper, no the Hindu actually means newspaper पढ़ना ये किसी भी competitive exam को जाने से पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बात है। मीन्स क्यों न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत तो रहनी चाहिए, लेकिन आदत रहने के साथ साथ there should be some specificity in reading the newspaper. So what that specificity includes, उस स्पेसिफिसिटी में क्या होता है, क्या विशेषताएं होती है कि हमें बहुत सही तरीके से न्यूज़पेपर को पढ़ते आना चाहिए, इसकी कुछ बातें मैं आपको आज बताने वाला हूँ। You know means अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों तक शेयर करें इस बात को कि yes we should go for the first step of competitive examination is to read the newspaper properly and to get the maximum of it. हमारी एग्जाम में न्यूज़पेपर में आने वाली चीज़ें किस तरीके से रिलेट करेगी, इस बात का हमें अंदाज़ा होना चाहिए और इससे ही शुरुआत भी होनी चाहिए, because newspaper is not only for the current affairs, newspaper is not only for thinking of the things today. Newspaper is very prolific, it is just like an archetype. ये किसी आर्किटाइप के जैसे हमारी ज़िंदगी में आ, काम करता है। तो ये आर्किटाइप क्या होता है, that I am going to tell you. No, ये एक तरह का आर्किटाइप है। नो, आर्किटाइपल मीन्स न्यूज़पेपर में हिस्ट्री भी होती है, ज्योग्राफी भी होता है, इकोनॉमिक्स भी होता है, पॉलिटिक्स तो खैर होता ही होता है, स्पोर्ट्स होता है। Means everything is comprised in newspaper. Means हमारे एग्जाम में हमें आ, हमारी जनरल स्टडीज़ में जो कुछ भी खास बातें पूछी जाने वाली है, that is a kind of an archetype. उन खास बातों में history, politics, geography, economics, world affairs, international affairs, no current affairs and what not is use. ऐसी कौन सी बात है जो न्यूज़पेपर में नहीं होती है। और खास करके जब हम uh, इस the Hindu की तरफ जाते हैं, हम इस एक्सक्लूडिंग द एडिटोरियल्स, नो, उसको हम बाद में इंक्लूड कर लेंगे कि न्यूज़पेपर पढ़ना एक स्किल के तौर पर हमें आ, देखने मिलता है। बहुत बार we simply skimming the newspapers. इसके अलावा भी न्यूज़पेपर का एक बहुत ही अहम रोल होता है। मैं आज न्यूज़पेपर का इंट्रोडक्शन बिल्कुल नहीं दूंगा। I will not be talking on the issues of the great significance of reading of newspaper, लेकिन हम फौरन ही चलेंगे कि how to read a newspaper और the newspaper like the Hindu, इसको सही तरीके से कैसे पढ़े। देखिए, मैं इसमें भाषा की भी बात नहीं करने वाला हूँ, Vocab की भी बात आज नहीं करूंगा, grammar की भी बात नहीं करूंगा आज, हम सिर्फ कंटेंट की बात करेंगे और कॉन्टेक्स्ट की बात करेंगे। The two things are very important for me कि एक कंटेंट और एक कॉन्टेक्स्ट की बात करेंगे, नो, कि क्या कॉन्टेक्स्ट में हमें न्यूज़पेपर को पढ़ना चाहिए। So there is always the past context through which we understand the present news, चाहे वो कोई भी न्यूज हो। And along with this context and content के अलावा हमें ये भी देखना है कि what kind of narrative it is, you know, means newspaper collect करना जैसे एक्स पोस्ट फैक्टो के जैसे होता है, एज it is उसको लिया जाता है, लेकिन एज it is लेने के बाद भी हमें ये देखना चाहिए कि कैसे न्यूज़पेपर में आने वाली जो न्यूज़ है, जो बातें हैं, जो चीज़ें हैं, उनका अपना एक नैरेटिव होता है, no. So I am not talking on the narrative of the editors, तो न्यूज़पेपर के एडिटर्स के नैरेटिव को लेकर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ कि किसकी न्यूज़ है और वो जो लोग कह रहे हैं, चाहे वो पॉलिटिकल लोग हो, चाहे वो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड लोग हो, चाहे कोई हिस्ट्री की न्यूज़ हो या कोई, अ, सामान्य ओकेजनल न्यूज़ भी होती है। तो सबसे पहले तो यह है कि हमें ये पता करना है कि कुछ न्यूज़ को हमें दूर कर देना पड़ता है। What kind of news that we should not pay that much attention to. ऐसी कौन सी न्यूज़ होती है कि जिनकी तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान हम नहीं दे सकते और एक जल्दी से हमारा पेपर पढ़कर हो जाना चाहिए। And we should draw those things only. हमें सिर्फ उन चीज़ों को, अ, ड्रॉ कर लेना है, निकाल लेना है जो चीज़ें हमारी एग्जाम में हमें पूछी जा सकती है। मीन्स इतना सेंस तो हमें बना लेना पड़ता है और ये आदतन हो जाता है, हम अंडरस्टैंड करने लग जाते हैं कि कौन सी बात पर मुझे ध्यान देना चाहिए, कौन सी बात से मुझे क्या लेना चाहिए, इसका सवाल कैसे बन सकता है। इस तरीके से हमें we must go accordingly. So let us see कि आज हम देखने जा रहे हैं the interpretaion of the things there in the newspaper. तो क्या-क्या बातें होती हैं, uh, let us see. <clears throat> शुरू करेंगे कॉन्टेक्स्ट और कंटेंट के साथ। And along with this context and content के अलावा मैंने कहा है नैरेटिव। ये तीन बातें आपको जरूर याद रखनी है। Once again I write the things of you know content क्या है, नो इस कंटेंट का कॉन्टेक्स्ट क्या है, किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, और ये कॉन्टेक्स्ट जो बनाया गया है सो इसका नैरेटिव क्या है, नो इसका नैरेटिव क्या है, who, who speaks, why it is spoken, you know, in what context it is spoken, what are the interest of those particular people. इन सब बातों को हमें देखना पड़ता है। That is called the narrative. So let us begin with this.
हम शुरू करने जा रहे हैं विद द फर्स्ट पेज, और इस फर्स्ट पेज में हम देखेंगे तो फर्स्ट पेज तो खैर एक, मीन्स उन्होंने अपनी, आ, एक जैकेट दे दिया है, no complete jacket of advertisement, you know, इस तरीके से कि अब कैंपेनिंग चल रहा है, there are the elections, Karnataka के इलेक्शंस हो चुके हैं और मध्य प्रदेश के इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। And now Congress party is thinking कि या we shall win MP also. चलो देखते हैं क्या वो एमपी जीत पाएंगे, नहीं जीत पाएंगे। So let us go with this first page. First page में हमें कोई न्यूज़ दिख रही है, that is water mission may miss 2024, uh, target. So they that may miss, no, ये मिस हो सकता है जो टारगेट दिया है। So what is this water mission? पहले तो हमें यही पता होना चाहिए कि वाटर मिशन चीज है क्या। You know, we must know what is this water mission, who has form this water mission. ये वाटर मिशन किसने फॉर्म किया है, ये किसकी उपज है, किसकी आइडिया है और इसके जरिए क्या कर, किया जा रहा है। So there is given certain things in this way that if you go for this, that only 3 out of 4 rural households are likely to have drinking water tap connections by 2024. Work has not even begun in 5% of homes. You know, means सिर्फ इतना भी अगर हम पढ़ लेते हैं तो हमारी समझ में आ जाता है कि why this water mission is expected or supposed to be missed. Only 3 out of 4 rural household means सिर्फ 3 आ, जो रूरल हाउसहोल्ड हाउसहोल्ड है 4 में से are likely to have drinking water tap connections. Drinking water tap connections देने की योजना बनाई गई थी, 2024 तक उनको मिल जाना चाहिए था। Work has not even begin in 5% home. और जब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि what exactly is the case, तो इस एग्जैक्ट केस में हमें कुछ चीज़ें देखने मिलती हैं। तो what are those things? No, हमारे आइडियाज तो बहुत बड़ी-बड़ी होती है, गवर्नमेंट की आइडियाज़ भी वेलफेयर स्टेट को बनाने के लिए बड़ी होती है, लेकिन क्या इन आइडियाज़ को एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर अंजाम दिया जाता है या नहीं, इसकी तरफ देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स, अ, जो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के लोग होते हैं कि, अ, there are some, uh, policies they have been formed, we have been working on the same, but we are helpless. चलो इसके बारे में बात नहीं करेंगे। द गवर्नमेंट गवर्नमेंट्स एम्बिशियस हर घर जल योजना है। नो, व्हाट इज दिस योजना? दिस इज द योजना हर घर जल योजना। आजकल योजनाएं इस तरीके से उनका बड़ा स्लीव चल रहा है, no, great sleeve is going on. हर घर जल योजना चल रही है। Initiative to provide all rural households in India with potable water connections by 2024 under its flagship Jal Jeevan Mission is likely to fall short of its target. तो अब इस योजना के बारे में आपको बहुत ज़्यादा पढ़ते बैठने की ज़रूरत ना है।
You know क्यों नहीं है इसकी ज़रूरत, इसको आपको समझना पड़ेगा। मीन्स आपके दिमाग में एक, एक कॉमन सेंस आपका तैयार हो जाना चाहिए कि whether I should go with this news in depth और not. You know कुछ न्यूज़ को हम एक, uh, सरसरी पढ़ लेते हैं, कोई न्यूज़ को हम नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन there are certain news in the newspaper जिनको पूरी तरीके से पढ़ना पड़ता है, जिनसे हमें सवाल निकालने पड़ते हैं, जिनके जवाब हमें ढूँढने पड़ते हैं, जिनके ऊपर हमें काम करना पड़ता है। वेदर आप, अगर आप, अ, पेपर वन के लिए जा, मीन्स आपके, अ, जीएस के लिए जा रहे हो या स्पेशल पेपर के लिए भी जा रहे हो, तब भी इन बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए। सो व्हाट इज दैट कि जो फ्लैगशिप है उनका, व्हाट इज दैट फ्लैगशिप कि हर घर जल जाना चाहिए, ये योजना 2024 में नहीं बन पा रही है पूरी तरीके से। सो इट इज सपोज देखिए ये योजना मिस हो जाएगी। इसके साथ ही इसी पेज पर हमें देखने मिलता है some other things are there with new date to fix boundaries, census unlikely before polls. No, आजकल ये मामला बहुत जोर में चल रहा है, सेंसस का, जनगणना का मामला बड़े जोर में चल रहा है, but with new date to fix, अभी उन्होंने क्या कर दिया है, नई डेट को फिक्स कर दिया है, new date to fix boundaries. Now this can be a very important issue for the students, those who are appearing for the civil service examinations, क्योंकि ये बहुत खास तरीके से है कि हर 10 साल में जनगणना होनी चाहिए, लेकिन ये जनगणना बिफोर पोल नहीं हो पाएगी ऐसा लग रहा है। ऐसा क्यों लग रहा है? So there are certain things. The date of freezing of boundaries will now be with effect from January 1 2024, कि जनवरी 1 2024 से इस योजना की डेट को फ्रीज किया जाएगा और फिर तब से आगे चलकर 3 महीने तक ये काम चलता रहेगा, तब तक इलेक्शंस आ जाते हैं। So before polls, election polls, ये बात कुछ हो नहीं पाएगी। जो जनगणना के बारे में खास करके बहुत बड़े-बड़े आंदोलन, बहुत बड़े मोर्चे, अ, निकाले जा रहे हैं, मूवमेंट चल रही है, बार-बार डिमांड्स हो रही हैं, that will not be done before election. आपको इसको किस तरीके से देखा जाना चाहिए? That the present government, the present regime is quite reluctant to go for this census. ये जो प्रेजेंट जो, अ, रेजिम है वो बिल्कुल भी तैयार नहीं है, तो उन्होंने इस बात को, अ, प्रोक्रेस्टिनेट कर दिया। इसको प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं। प्रोक्रेस्टिनेट कर दिया का मतलब होता है कि इसको विलंब में चले गए हैं, कि इसको हाँ भी नहीं बोलना है, नहीं भी नहीं बोलना है, और इसको बस आगे धकेल देते हैं और हमारा इलेक्शन तब तक का निकाल लेते हैं बस।
ताकि नाराज़गी पूरी तरीके से ना बनी रहे। So that is what, uh, is the case of this census. आपको इसको इस ढंग से पढ़ना चाहिए। The deadline to freeze the administrative boundaries of districts, tehsils and towns among others has been extended till, uh, December 31st, ruling out the census exercise before the 2040 Lok Sabha election. यही बात जो यहाँ पर दिया गया है वो यहीं पर दिया गया है। इसका कॉन्टेक्स्ट आपको समझ में आना चाहिए। अगर जनगणना हो जाती है, सेंसस निकल जाता है, तो उसके अनुसार, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसीज को फिर से, अ, रिशेप करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, और जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, कुछ इस तरीके से उन जातियों को, अ, सत्ता में लाना पड़ेगा, उनको सत्ता में हिस्सा देना पड़ेगा। तो ये बात ना हो, इसके लिए ये सेंसस को थोड़ा प्रोक्रेस्टिनेट करने की तैयारी सरकार ने रखी। आपको कुछ इस तरीके से इस बात को पढ़ना चाहिए। हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और आते हैं इस पेज पर। Assam school farms fish fruit for self sufficient middle, uh, uh, mid day meals. <clears throat> ये मिड डे मील के ताल्लुक से बात है। हमें पता है कि स्कूलों में आजकल मिड डे मील दिया जाता है। अब आसाम की एक स्कूल है, you know, हम इस चीज़ को कैसे समझ लें और जल्दी से स्कीम करके कैसे आगे बढ़ जाए, ताकि हमारा न्यूज़पेपर सिर्फ पढ़ना ना होते हुए भी उसमें से कुछ बात निकल कर आ जाए कि आसाम की जो स्कूल है उस स्कूल में, आ, teachers and students they go for fishing. किस लिए? Fruits for self sufficient mid day meals. अपनी जो मिड डे मील है उसको, आ, उसके लिए फूड, सफिशिएंट फूड वो लेकर आ जाए, तो इसके लिए ये सब चीज़ें की जाती है। Most of the times what is said here, teacher gone fishing may mean absenteeism in many schools across Assam's rural landscape. Generally हम क्या देखते हैं कि आसाम के देहातों में, आसाम के ही क्यों, हमारे पूरे देश के देहातों में, आ, गॉन फिश का मतलब होता है, गॉन फिशिंग का मतलब होता है कि एब्सेंटिसिज्म, टीचर्स बहुत बार वहाँ पर एब्सेंट दिखाई देते हैं। लेकिन यहाँ पर इस बात को literally teachers have gone to fishing in order to, uh, make the self sufficient mid day meal की जो तैयारी है वो हो पाए, उसकी मीन सफिशिएंट मील वो तैयार कर पाए, इसके लिए actually teachers have been there to fishing as such. So इस तरीके से इस न्यूज़ को आपको सरसरी देख लेना है और थोड़ा आगे बढ़ जाना है, because this news will not be asked there in the examination. आप पूरा ध्यान आपका, आपका पूरा ध्यान आपका एक ही बात पर होना चाहिए, और वो बात है कि एग्जाम के ताल्लुक से मुझे क्या इस न्यूज़ को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, या मुझे बस पढ़कर आगे बढ़ जाना चाहिए। If it is too much interesting And even though it will not be asked in the examination, you should go for the same. Actually जब हम पढ़ाई के लिए जा रहे हैं तो हमें हर चीज़ में इंटरेस्ट तो होना ही चाहिए, लेकिन अगर ऐसा नहीं भी है तब भी हमें देख लेना चाहिए कि एटलीस्ट कुछ न्यूज़ की हेडलाइन देखकर भी हम आगे बढ़ जाते हैं। हम समझ जाते हैं कि शायद ये न्यूज़ मुझे एग्जाम में नहीं पूछी जाएगी। I will not be taking too much time on each and every aspect of, uh, the things as such. तो this was all about Assam की जो स्कूल है उसमें जो टीचर्स है वो, आ, फिशिंग के लिए जा रहे हैं ताकि fruit for self sufficient mid day meal बन सके। सो आपको लगता है कि ये जो बात है ये आपके <clears throat> UPSC के एग्जाम्स के लिए या आईबीपीएस के एग्जाम्स के लिए या MPSC के एग्जाम्स के लिए, राज्य सेवा की परीक्षा के लिए पूछी जाएगी, तो you must think on the same, I will not tell you. आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि this is very occasional news. No, this is very occasional news. Occasional बोले तो वो घटना आज घटी है, <clears throat> आमतौर पर घटी है, देश में कहीं तो भी घटी है और उसका सिर्फ हमने जिक्र कर दिया है। So what is that? 25 charred to death as bus catches fire on Nagpur Mumbai expressway. जो समृद्धि एक्सप्रेस के बारे में जो बात चल रही थी और जिसके ऊपर महाराष्ट्र में बड़ा घमासान चल रहा था कि क्या हम इसे देवेंद्रवासी कह दे, तो कोई लोग कह रहे कि जो लोग शरद पवार जब मुख्यमंत्री थे तब कोई लोग मर गए तो क्या उन्हें शरदवासी कह दे। ये बहुत ही, आ, मजाकिया ता-, तरीके का पॉलिटिक्स आजकल चल रहा है। बहुत सारी बातें बनाई जा रही है, एक खराब नैरेटिव में हम तक बातें पहुंचाई जा रही है और हम भी अपने एक स्मॉल नैरो नैरेटिव को बनाए रखे हैं। लेकिन इस चीज़ को कैसे देखा जा सकता है? 25 charred to death as bus catches fire on Nagpur Mumbai expressway. Nagpur Mumbai expressway पर 25 लोगों की, अ, बच्चों की मौत हो गई। स्कूल, अ, that bus catches fire on Nagpur. तो ये क्या था? तो this will not be asked you in the examination कि कौन सी बस, आ, मीन्स कौन से दिन 2 जुलाई को, 1 जुलाई को कौन सी, और 1 जुलाई 2023 में कौन सी बस, आ, को आग लग गई थी जिसमें 25, आ, लोग मर गए थे, ऐसा सवाल आपसे नहीं पूछा जाएगा। But even after that only as a part of interest, ऐसा क्यों होता है, एक्सप्रेस हाईवे पर क्यों, आ, जनरली, आ, एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, क्यों सुबह के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग एक्सीडेंट्स क्यों होते हैं, इन बातों का जिक्र समझने के लिए, सीखने के लिए हमें इन चीज़ों को देखना पड़ता है। If you come to this, Bengal SEC order on central forces spark confusion. So this is very important news. No, this news is politically important. I mean to say politically important क्यों है ये न्यूज़?
You know, politically important इसलिए कि बंगाल में है ममता बनर्जी का राज, और ममता बनर्जी ने आजकल पंगा लिया हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, क्योंकि वो खुद भी एक नेशनल लीडर बनने के लिए तैयार हैं। ये इसके कॉन्टेक्स्ट की बात मैं कर रहा हूँ। कभी वो उनके साथ थी, आज उनके साथ नहीं है, आज वो अपोजिशन में लीड करना चाह रही हैं। Now she has become very ambitious. उनको लगता है कि शायद वो प्राइम मिनिस्टरशिप का चेहरा बन जाए। और जो जिस राज्य में बीजेपी की सत्ता नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट में बीजेपी है, उनकी सत्ता नहीं है, उस राज्य में कोई ना कोई पंगे खड़े करना, ये उनका एक आम तौर पर अब, अ, शुरुआत कर दी है उन्होंने। उन्हें फंसाए रखना चा-, चाहते हैं, वो डबल स्टैंडर्ड के साथ जाना चाहते हैं। उस गवर्नमेंट को काम करने की बजाय किन्हीं और बातों में उलझाए रखने की एक बहुत ही खास पॉलिटिकल डबल स्टैंडर्ड पॉलिसी को लेकर चल रहे हैं। इसलिए वहां पर क्या हो गया है, there, there was, there is a kind of a confusion. What is that? Ahead of panchayat polls in West Bengal on July 8, an order issued by the State Election Commission has sparked confusion and outrage in political circles as it makes no mention of central forces being deployed at polling booths in the state. और ये बात हम 4 नंबर के पेज पर देखेंगे, लेकिन पोलिंग बूथ पर जो, आ, सेंट्रल गवर्नमेंट की मिलिट्री पुलिस को लगाने की बात होती है, उसके खिलाफ में वहाँ पर एक टाइप का कंफ्यूजन है और, अ, अपोजिशन भी है। आगे बढ़कर हम देखेंगे कि whether what kind of news. Now this is a news, no, diamond city in distress, कि डायमंड सिटी जो है, जिसको सूरत को डायमंड सिटी कहा जाता है, नो, गुजरात में जो आता है, उस सूरत की डायमंड सिटी एक तरह का आर्टिकल ही है ये। इस आर्टिकल को समझने के लिए आपको, अ, <clears throat> ज़रूरी बात यह है कि what things are to be understood, कि ये पूरा आर्टिकल पढ़ते हुए आपको कॉन्टेक्स्ट में जाना पड़ेगा और इसका कॉन्टेक्स्ट लग रहा है Russia and Ukraine war, Russia and Ukraine war में इसका हमें कॉन्टेक्स्ट देखने मिलता है। So what is said, the Russia Ukraine war, sorry, the Russia Ukraine war that has triggered global sanctions has upset the trade in Surat. कि इसके जो रेपरकशंस हैं, ये रेपरकशंस हमें देखने मिल रहे हैं सूरत में। युद्ध हो रहा है रशिया और यूक्रेन के बीच में, लेकिन हम जानते हैं कि the world has become global, you know, in many context, by all facets, हर तरीके से इंटरडिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
रॉ मटेरियल को लेकर हो जाए या जॉब को हो जाए, एम्प्लॉयमेंट को लिए, एम्प्लॉयमेंट को लिए लेकर हो जाए या फिर, अ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के, को लेकर हो जाए। So the Russia Ukraine war that has triggered global sanctions has upset the trade in Surat, affecting both demand and supply. It has resulted in factories reducing working, working hours and wages to shine off a job that once guaranteed a steady income, finds Mahesh Linga Langa जो है उन्होंने इस बात को कवर किया है। तो कह रहे हैं कि कभी जो सूरत अपने वर्कर्स को एक स्टेडी इनकम और स्टेडी जॉब के तौर पर गारंटी दे रहा था, आज वहीं पर, आ, क्राइसिस चल रहे हैं, जॉब के क्राइसिस चल रहे हैं। And they have, uh, reduced the working hours. बस आपने अगर इतना भी पढ़ लिया है तब भी बात बन सकती है आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए। No, because this is the matter of the state affair. थोड़ा आगे बढ़ेंगे और इस बात को फिर आपको समझना पड़ेगा कि यूक्रेन और रशिया के वॉर की वजह से क्या-क्या बातें हो गई। बट आमतौर पर तो खैर हमारी भी ज़िंदगी पर बहुत बड़ा असर हुआ है। ऐसे स्टील की जो हम, अ, इंपोर्ट करते थे स्टील, वो इंपोर्ट ना कर पाने की वजह से उसके बहुत ज़्यादा भाव भी बढ़ गए। हमने देखा कि पैंतीस रुपये, चालीस रुपये, पैंतालीस रुपये से मिलने वाला स्टील सिक्सटी फोर से लेके तो एटी सिक्स रुपीज़ तक चला गया और फिर बहुत ज़्यादा खा-, खामियाजा हमें भुग-, भुगतना पड़ा, पूरी दुनिया को भुगतना पड़ता है जब भी युद्ध होता है। तो युद्ध के कॉन्टेक्स्ट में आपको इस डिस्ट्रेस को देखना चाहिए कि why there is a kind of a distress in Surat, in the diamond city. No, at least हमें इतना तो पता होना चाहिए कि इसे डायमंड सिटी, अ, कहा जाता है। अनदर इज द थिंग, फिर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ सकते हो अगर आपको इंटरेस्ट है, इकोनॉमिक्स अगर आपका स्पेशल सब्जेक्ट है तो आप इस बात को अपने ढंग से अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर सकते हो। Later we shall go for NIA, police in Punjab, Haryana and, uh, Chandigarh to combat crime syndicates. अब ये एनआईए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, नो क्यों important? The national investigation agency. अब इसमें in coordination with the police in Punjab, ये जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन, अ, एजेंसी है हमारी, वो अब तीन जो पंजाब के पुलिस है, हरियाणा के पुलिस है और चंडीगढ़, हरियाणा चंडीगढ़ की जो पुलिस है, इनके साथ कोऑर्डिनेट कर रही है in order to combat crime syndicates. जितने भी क्राइम सिंडिकेट्स हैं उनके साथ ये बात करना चाह रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अ, will establish an institutionalized mechanism for coordinated action against organized crime and criminals across northern India. Northern India में जो, अ, एक बहुत, अ, ज़्यादा तौर पर क्रिमिनलिज्म बढ़ चुका है, उसको कॉम्बैट करने के लिए इस बात को देखा जा रहा है। No another is the thing that इसी पेज पर हम देखते हैं seven held with tiger hide in Chandigarh Bijapur. You know वो भी एक, अ, टाइप का न्यूज़ रहेगा। Quashing rape case, SC suggest lowering consent age for women. You know, so that is that quashing Rape case, SC suggest lowering consent age for women. अब वीमेन की एज है 18, अब एससी इस तरीके से, अ, बात सजेस्ट कर रहा है कि उसको 16 तक लेकर आ जाना चाहिए, क्योंकि बहुत बार इसमें जो मेल होता है, जो बॉय होता है, वो भी, अ, सफ़र हो सकते हैं, नो फेक केसेस के। Stating that the present age of consent for females being 18 has disturb the fabric of society as injustice is going on with adolescent boys. बहुत बार अडोलेसेंट बॉयज जो है उनके साथ इनजस्टिस देखने मिलता है इन रेप केसेस में, तो ये ना हो इसलिए एससी हैज सजेस्टेड दैट ये जो, अ, lowering consent age for women बननी चाहिए। आगे कहा जाता है the Gwalior bench of the Madhya Pradesh high court has requested the centre to reduce the age to 16, you know ये 16 एज तक। Now this will also not make any question for your examination, you know, लेकिन हमारी नॉलेज में ये बातें होनी चाहिए। You know when we go for the interviews particularly, तो कुछ इस टाइप के सवाल आपकी, अ, आईक्यू जानने के लिए, आपकी ईक्यू जानने के लिए और आपकी डब्ल्यूक्यू जानने के लिए आपसे पूछी जा सकती है। So you must understand this kind of things this way. मैं आपको अब ये बताने जा रहा हूँ कि, अ, <clears throat> ये जो है left front demands probe into, into Tripura Rath Yatra deaths. Tripura में जो रथ यात्रा हुई उसकी डेथ को लेकर ये बात चल रही है। Again Punjab government to buy private thermal, uh, plant. Punjab government भी थर्मल प्लांट में जा रही है। तो कुछ, कुछ difference between failing and flying is risk management, ये एडवर्टीजमेंट है जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है न्यूज़पेपर चलाने के लिए। द स्टेट्स के अफेयर्स अब हम देखेंगे। So this is the matters of state, वो न्यूज़ थी। West Bengal SEC order on central forces sparks confusion and outrage, जो हमने पहले पेज पर भी देखा था। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको पढ़ लेना चाहिए कि एग्जैक्टली ये इसका नैरेटिव है क्या, एग्जैक्टली इसका कॉन्टेक्स्ट है क्या। Less than a week before polling is scheduled for West Bengal Panchayat election, an order by the West Bengal State Election Commission which has no, uh, mention of central forces being deployed at polling booths has created confusion and outrage in the political circles here. तो आपको पता है कि जहाँ पर, आ, सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पार्टी है, जो सत्ता में जो पार्टी है, वो किसी राज्य में जीत नहीं पाती है, तो मैंने पहले ही कहा कि एक डबल स्टैंडर्ड के तौर पर कुछ बातों को लेकर, आ, मीन्स इसको मीन्स, आ, बहुत अच्छा कहा जाता है कि रथड़ी खेलना बोलते हैं इसको, नो मीन्स जब हम सीधा गेम खेलकर जीत नहीं पाएँगे तो फिर गेम को घुमा दिया जाता है, उसमें चीटिंग्स की जाती है। बहुत बार ऐसा चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो वो ऐसा करती है जो कि गलत है।
You know, means democracy के लिए गलत है, एथिकली गलत है, मॉरली गलत है और लीगली इसको किसी तरीके से पास करवाई जाती है। The order dated June 13 points out that CAPF will be deployed for, uh, area domination, naka checking, confidence building measures, international or interstate checkpoints and patrolling. The order added that CAPF shall invariably be used as a mobile force, uh, covering the entire district. However, there was no mention of deployment of central forces at polling booths. Booths. The order signed by WBSEC West Bengal का जो आपने अभी जिक्र किया was addressed to district magistrate, superintendent of police and police commissioner, uh, commissionerates in the state. The instruction to the district officials wherein, तो इस बात को आपको पढ़ना पड़ेगा कि क्यों वहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है, क्यों वहाँ पर कंफ्यूजन है, क्यों वहाँ पर अपोजिशन है, इस बात को समझना पड़ेगा। And this understanding is possible only with the help of the context. किस तरह के संबंध है सेंट्रल गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट में, on the basis of, uh, that crisis का एक, uh, तरीका तय होता है। You know means आज अगर हम देखेंगे कि बीजेपी की सत्ता है सेंट्रल गवर्नमेंट में और जिस जिन राज्यों में बीजेपी की सत्ता है वहाँ पर कोई प्रॉब्लम खास करके नहीं होती है। जैसे you can take Madhya Pradesh में, आ, कोई क्राइसिस नहीं होता है सेंट्रल के साथ, या यूपी वालों का कोई क्राइसिस नहीं होता है सेंट्रल के साथ। You know means जिस जगह पर भी बीजेपी की, आ, डबल इंजन सरकार है, इसे डबल इंजन सरकार कहा जाता है, वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जहाँ पर बीजेपी की सत्ता नहीं है वहाँ पर ज़रूर कोई ना कोई, आ, पंगा खड़ा किया जाता है बीजेपी के, आ, सेंट्रल गवर्नमेंट के ज़रिए। फिर चाहे वो पंगा कभी, आ, इलेक्शन के बूथ को लेकर हो जाए जो यहाँ पर हमें देखने मिल रहा है, चाहे वो कंबा, पंगा कभी ईडी के ताल्लुक से हो जाए, कभी सीबीआई प्रोब के ताल्लुक से हो जाए, या कभी, आ, करप्शन की कुछ बात लगाकर हो जाए, या फिर, आ, much more is there we can discuss. इसी तरीके से here in Rajasthan, no this is a news from Rajasthan. आपको पता होगा Vasundhara Raje was the former chief minister of Rajasthan, लेकिन आज वो प्रोटेस्ट के लिए उतर गई हैं। Vasundhara Raje meets Kanhaiya Lal murder cases, eye witnesses in Udaipur. अब ये कन्हैया लाल मर्डर केस क्या चीज़ थी कि कन्हैया लाल मर्डर केस को एक कॉन्टेक्स्ट है, इस कॉन्टेक्स्ट को आपको समझना पड़ेगा। इससे पता चलेगा कि आपको किन बातों को आप किन बा, कौन सी बातें आपको पक्का पता है। कन्हैया लाल, अ, एक, अ, शॉप ओनर था और उसने Nupur Sharma who was the BJP leader the then, तो इन्होंने प्रोफेट मोहम्मद को लेकर, अ, लास्ट ईयर कुछ बात बोल दी थी और कन्हैया लाल ने उस बात को मीन्स, uh, uh, सपोर्ट किया था और ऐसा सपोर्ट करने से उनकी, उन्होंने सपोर्ट करने की वजह से, uh, टू, uh, यंग फैनेटिक्स जो पूरी तरीके से धर्म में पागल हो जाते हैं उनको फैनेटिक्स कहते हैं, और two young fanatics they came there and they beheaded, literally beheaded the man. उन्होंने लिटरली उस मैन को बिहेड कर दिया, खत्म कर दिया, नो, और उसका वीडियो बनाकर कहा कि yes we have done that. और इसी बात को लेकर you know senior BJP leader and former Rajasthan chief minister Vasundhara Raje met an eye witness in the Kanhaiya Lal murder case who is bedridden after suffering from brain, brain hemorrhage in Udaipur on Saturday. Kanhaiya, a tailor, was hacked to death in broad daylight at his shop on June 28, twenty-two, uh, 2022 over a controversial social media post को सपोर्ट करने के, uh, ताल्लुक से इनका मर्डर कर दिया गया था। नो, कि उन्होंने क्या, what exactly that Mister Miss Mister Sharma worked at Kanhaiya shop as his assistant, he was present at the scene of horrified. तो ये सारी बातें यहाँ पर हमें देखने मिलती है कि किस तरीके से, आ, क्या-क्या बातें हुई हैं, कैसे वो, आ, आ, ऑफिस बियरर्स जो थे बीजेपी के M L as, M, M L Cs, और उन्होंने क्या-क्या बातें की थी। <clears throat> तो इस बात को आपको एक नैरेटिव के तौर पर समझना चाहिए कि आज ही ये नैरेटिव, आ, क्यों हमारे सामने रख दिया जाता है, ऐसी क्या बातें होती हैं, क्यों गड़े हुए मुर्दे उखाड़ कर रख दिए जाते हैं। नो, ताकि आपका एक माइंड पूरी तरीके से प्रिपेयर हो नो इस नैरेटिव को समझने में। See, uh, when you are going for the civil service examinations, it is expected that you are quite objective. I don't say neutral, मैं न्यूट्रल नहीं कहूँगा, लेकिन आपका खुद का एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। You should not be biased. और इसीलिए न्यूज़पेपर रीडिंग करते वक्त सिर्फ कंटेंट एंड कॉन्टेक्स्ट के अलावा उसके नैरेटिव को भी हमें समझना चाहिए। आगे चलते हैं and then we shall see that, uh, activist detained और protest against KTF chief Nijjar's killing. No, तो एक्टिविस्ट डिटेन सेवरल, ये, ये बाद में देखते हैं हम। Okay, okay, let us see. Several activists of rad-, radical outfit of Dal Khalsa were detained by the Punjab police near the Golden Temple in Amritsar on Saturday. अब इस गोल्डन टेम्पल का भी एक बहुत बड़ा कॉन्टेक्स्ट हमें हमेशा देखने मिलता है। <clears throat> क्या कॉन्टेक्स्ट है? एक्सक्यूज मी, क्या कॉन्टेक्स्ट है गोल्डन टेम्पल का? हमें पता है कि गोल्डन टेम्पल इन अमृतसर की वजह से, अ, जो ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ था इंदिरा गांधी जी के ज़माने में, when she was a prime minister, तो, अ, फिर इसी बात को लेकर उनका असैसिनेशन हुआ है, हमें पता है। The same thing is that जो <clears throat> अ, खालिस्तान टाइगर फोर्स का चीफ था Hardeep Singh, you know that Hardeep Singh Khalistan Tiger Force, that is known as KTF. इसका जो चीफ था Hardeep Singh Nijjar, one of India most wanted terrorist was shot dead. ये बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि one of the most wanted terrorist criminals, he was shot dead by the police, police force, and against this there was the protest. और ये प्रोटेस्ट करने वालों को फिर इन एक्टिविस्ट को पुलिस ने डिटेन कर लिया है। इस बात को आपको देखना चाहिए कि हमारा देश एक्चुअली जा कैसे रहा है। एक पॉइंट ऑफ व्यू हमारा बनना चाहिए कि कैसे हम बहुत ही नैरो नैरेटिविज्म में आ चुके हैं, यू नो, कैसे हम टेररिस्ट एक्ट करने वाले को भी बहुत बार सपोर्ट करते हैं। तो ये ना हो, हो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अब हमारा एक नया नैरेटिव, एक ऑब्जेक्टिव नैरेटिव तैयार होना चाहिए, एक सही नैरेटिव तैयार होना चाहिए जो जिसकी, अ, बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। And, uh, newspaper like Hindu actually, uh, in their editorials, in some articles, no, uh, they talk on the thing irrespective of who has done that, irrespective of which political, political party was involved in, irrespective of anything related to anyone's interest. किसी के भी इंटरेस्ट के ताल्लुक से वो बात हो, लेकिन उस बात को ताकत से रखने का काम कुछ न्यूज़पेपर, लीडिंग न्यूज़पेपर करते हैं। And one of the leading newspapers we know that that is the Hindu, जिसके एडिटोरियल्स आप जब पढ़ोगे, आर्टिकल्स जब आप पढ़ोगे तो आपकी समझ बूझ सही तरीके से बनने में मदद हो जाती है। Tribal people oppose to UCC, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, because uniform civil code, no, uniform civil code is but a matter of fact. इसके ऊपर हमें बहुत ज़्यादा ध्यान इसलिए देना है कि आप इस बात को निकाल कर लेकर आ गए हैं नरेंद्र मोदी, नो, तो इस यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर <clears throat> while I will be talking on this uniform civil code plan protest, इसको प्रोटेस्ट किया जा रहा है। अब कौन प्रोटेस्ट कर रहा है, that is very importantly to be seen here. While the debate on the Uniform Civil Code has once again been centered around whether religious minorities can continue following their respective personal laws, any framework for the UCC. Means UCC में क्या कोई ऐसा फ्रेमवर्क बना है जिसमें रिलीजियस जो माइनॉरिटीज़ है वो अपने रिलीजियस पर्सनल लॉज को कंटिन्यू करेंगे। तो not only the Muslim community but yes there are people from Mizoram, Nagaland and also from some other state, they are protesting against. तो प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं भाई? तो बड़ा अजीब है, जो जब मैंने ये न्यूज़ पढ़ी है तो बड़ा अजीब सा मामला यहाँ पर दिख रहा है। इवन एज इस्लामिक बॉडीज को लेकर वो कह रहे हैं कि हमारे जो कौम है, हमारी जो जमात है, हमारी जो रिलीजियस माइनॉरिटी ग्रुप है, you know वो जो ये शख्स कह रहे हैं, Mister Tirkey added that a meeting at Ranchi had already been held to discuss ways of mobilizing the opposition to UCC. तो ये मोबिलाइजिंग अपोजिशन क्यों कहा किया जा रहा है, ये हमको देखना चाहिए। We must see that. इसलिए किया जा रहा है कि उनका ऐसा मानना है कि हमारे जमात में, हमारी जाति में, हमारे रिलीजियस माइनॉरिटी के ग्रुप में लड़कियों को, औरतों को आज भी प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं दिया जाता है, you know. तो after the sanctioning of this uniform civil code ये देना पड़ेगा, नो देना पड़ेगा। अब इसमें आपको you must find the narrative. मैंने पहले ही कहा है कि ये बहुत ही नैरो नैरेटिव में चलने वाली बात है, no this is the thing that is going on in a very narrow narrative as such, you know. Narrow narrative इसका ऐसा है कि हम इस देश से मिलने वाले हर फायदे को लेंगे, लेकिन we shall not abandon, हम हमारी जो बातें हैं, धर्म से जुड़ी हुई बातें हैं, you know male domination से जुड़ी हुई जो बातें हैं, एंड्रोसेंट्रिज्म से जो जुड़ी हुई बातें हैं, पैट्रियार्की से जो, जो जुड़ी हुई बातें, उनको नहीं छोड़ेंगे। So this people are saying, so those people are from the tribes, you know Adivasi tribes से आने वाले लोग हैं। Even as which I oppose the proposal, tribal bodies in state like Jharkhand, Meghalaya and Nagaland have, have taken a similar position, insti-, insti-, uh, insisting that it would infringe upon their customary laws of marriage, divorce, inheritance and transfer of land. चार बातों का जिक्र कर रहे हैं वो, divorce, marriages, laws of marriage, inheritance and transfer of land के ऊपर uh, एक तरह का इन्फ्रिंजमेंट हो जाएगा, you know अतिक्रमण हो जाएगा, उसके अंदर घुसखोरी हो जाएगी और हम भी ऐसे अतिक्रमण नहीं होने देंगे, इस तरीके का आक्रमण नहीं होने देंगे, ऐसी उनकी भूमिका है जो कि <clears throat> इस यूसीसी बिल के अपोजिशन में वो जाएंगे। IS case suspects plan to use robotics for attack, फिर एनआईए का जिक्र है और जो आ, <clears throat> Islamic state है उनके जो सस्पेक्ट्स हैं वो प्लान कर रहे थे, उनको डिटेन किया गया है। House surgeon attack at Ernakulam hospital on doctors day, to held doctors day जो कल था, और वहाँ पर जो जिसको लेकर गए थे, जो क्रिमिनल था उसको लेकर गए थे, और उसको लेकर जाने के बाद उसने उस डॉक्टर हाउस सर्जन के ऊपर, एर्नाकुलम के हाउस सर्जन के ऊपर उन्होंने हमला करके उन्हें मार दिया। No, that is the news as such. KPCC chief moves LS speaker ethics panel against police officer. Kerala Pradesh Congress Committee President K. Sudhakaran MP has moved the Lok Sabha Speaker Om Birla against a police officer investigating him on suspicion of financial fraud. तो ये आमतौर पर घटने वाली घटना है कि इस तरीके की politics. Karnataka leader of opponent may be elected today. Oh, there are so many advertisements, classifieds are there, so that are important aspects of opposition likely to focus on Manipur in monsoon session. Now this is very importantly to be paid a very proper attention to. इसकी स्टोरी आपको खास तौर पर पता होनी चाहिए कि what is happening in Manipur, why it is happening, why Prime Minister Modi has not yet tweeted a single tweet, yet said a single thing on Manipur. Yes, Amit Shah had been there, Amit Shah वहां पर चले गए थे, लेकिन फिर मणिपुर में जो कुछ हो रहा है, क्या है हमारी जिम्मेदारी है, नहीं है, क्या हमने देखना नहीं चाहिए? इस क्राइसिस को किस तरीके से देखा जा रहा है? अगेन द सेम, मैं फिर बार बार आपको ये बात बताना चाहूंगा दैट दिस नैरो नैरेटिविज्म के तौर पर इस बात को देखना चाहिए आपने कि हर जाति को, हर जमात को, हर कौम को, हर रिलीजियस ग्रुप को, हर एथनिक ग्रुप को, हर कल्चरल ग्रुप को अपनी बात सही लगती है और वो चाहते हैं कि हमें ज़्यादा फ़ायदा हो, जबकि एक देश के तौर पर हमने थोड़ा अलग सोचना चाहिए। सो इस मणिपुर क्राइसिस को आ, लेकर जाने वाले हैं, likely to focus on Manipur crisis in monsoon session. Monsoon session जो शुरू होने जा रहा है अभी इस जुलाई में, जो अगस्त तक चलेगा, you know that will begin on July 20 till August 11। और इसमें फिर मणिपुर क्राइसिस के ऊपर फोकस होगा कि we are not able to stop the crisis that has been going on in Manipur since 1 or 2 months. You know, and means, uh, इसमें एक मजाकिया बात इस तरीके से, एक अजीब कॉन्ट्राडिक्शन इस तरीके से है कि हम विश्व गुरु बनने जा रहे हैं, हम रशिया और यूक्रेन के युद्ध को आ, समाप्त करने के लिए इनिशिएटिव लेने की तैयारी रखते हैं, करते हैं, लेकिन हमारे ही देश में एक प्रदेश में जो एक दो महीनों से जल रहा है उसकी तरफ ध्यान देने के लिए, उस क्राइसिस को ख़त्म करने के लिए हम अब तक कोई खास कदम नहीं उठा पाए हैं और जिसमें बहुत सारे लोगों की मौत हो गई है, लाखों लोग बेघर हो चुके हैं, वहाँ से माइग्रेट हो चुके हैं। And what not is happening in Manipur, means every worst is happening in Manipur today. तो इस मणिपुर क्राइसिस का एक पॉलिटिकल मुद्दा बनाकर अपोजिशन लेकर आएगी and things will be done this way. वहाँ की जो न्यूज़ है, मीन्स मैं डेलिबरेटली उस न्यूज़ की तरफ आपको लेके जाऊंगा। I will be taking you to this news, you know, 24 hour hotline for MPs helps with research material. ये बहुत ही आम तरह की न्यूज़ है जो बोले तो एग्जाम्स के लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अब जो हमारे जो एमपीज बन रहे हैं, आजकल बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है कि इन द ईयर 2023 और 24 के जो इलेक्शंस होने वाले हैं, क्या इसमें हम जिनको चुन के दे रहे हैं वो पढ़े लिखे रहने चाहिए कि नहीं है। नो, केजरीवाल बार बार इस मुद्दे को उठा रहा है, कंटिन्यूसली फोकस कर रहा है, रिएटरेट कर रहा है कि जिनको हम चुन कर देंगे, चाहे वो एमपी हो, एमएलए हो, कारपोरेटर हो या प्राइम मिनिस्टर हो, वो पढ़ा लिखा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। इस पर बहुत जोर दिया जा रहा है क्योंकि जैसे UPSC exam के लिए क्राइटेरियन बना है, MPSC के लिए क्राइटेरियन बना है, इसी तरीके से पॉलिटिशियंस के लिए भी कोई क्राइटेरियन बने क्या, ये बहुत सालों से बात चलती चली आ रही है। लेकिन this is not the part of your study, means आपके एग्जाम का डायरेक्ट हिस्सा नहीं है, लेकिन इसको आप कैसे देख सकते हो कि एमपीज को अब रिसर्च मटेरियल प्रोवाइड करने के लिए हॉटलाइन शुरू कर दी गई है। ये भी एक अच्छी बात है, अच्छा मूव है, जिससे at least they will get some help of. Congress to refrain from reacting to PM's dog whistle on uniform civil code. Again civil code आ गया है। कोई न्यूज़पेपर में कोई चीज़ें ऐसी होती हैं जो बार बार रिपीट होती है because they are very hot topics. जैसे मणिपुर ये बहुत हॉट टॉपिक है, वेस्ट बंगाल के इलेक्शन हॉट टॉपिक है, उसी तरीके से ये जो uniform civil code U double C U C C है, तो यहाँ पर कांग्रेस ने बोल दिया है भाई कि ये जो आ, बहुत जोर शोर से आ, बात चल रही है, पीएम मोदी साहब ने कही है, उसके ऊपर हम अभी कोई प्रतिक्रिया नहीं देंगे, हम इसको अपोज भी नहीं करेंगे और इसका समर्थन भी नहीं करेंगे। ये बात, this is a narrative of Congress, because Congress को पता है, पॉलिटिकली कांग्रेस को पता है कि बहुत बार आने वाले जो भी कोई इलेक्शंस होते हैं वो मोदी जी और अमित शाह जी अपने सब्जेक्ट्स के इर्द गिर्द इनको घुमाते रहते हैं और इनको बिल्कुल सुधरने नहीं देते हैं। Most of the time it is found कि मुद्दे लेकर आते हैं, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर पीएम का जो डॉग विजल हुआ है, इसके ऊपर कांग्रेस ने कहा कि we shall not react on, हम इसके ऊपर कोई भी रिएक्शन नहीं देंगे, हम चुप रहेंगे। In the absence of a draft law, क्योंकि वो लॉ का जो ड्राफ्ट है वो अभी तक आया नहीं है।
और a concrete proposal of the Uniform Civil Code, the Congress in its meeting of the Parliament strategy. तो कांग्रेस ने अभी तक बनाया कि हम इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देना चाहते हैं। No census likely before election, ये हम देख चुके हैं, no we have already seen this. UCC push turn spotlight on SC query on religious freedom. You know, फिर यही बात है कि यूसीसी ने पुश किया है turn spotlight on SC query on religious freedom, कि रिलीजियस फ्रीडम जो आर्टिकल 25 में जिसका जिक्र हुआ है, इस पूरी न्यूज में आपको ये देखने मिलेगा कि आर्टिकल 25 में हर किसी को अपने धर्म के अनुसार जीने का हक है। ओके, ये एक बात हो गई। इस बात को लेकर जितने भी अपोज करने वाले रिलीजियस ग्रुप्स हैं वो अपनी बात रख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ इस बात की तरफ भी ध्यान देना चाहिए कि there are some directive principles, इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है, यू नो। और फिर बोल देते हैं कि हमें आर्टिकल 25 के अनुसार, आ, हक है हमारे, आ, रिलीजन को संभालने का, उसके अनुसार जीने का, उसके लॉज से चलने का and all the other things. लेकिन यूसीसी आने के बाद क्या होगा, इस बात को आपको समझना चाहिए। इसलिए such kind of news are to be, uh, uh, seen in a very proper manner. It, they have to be have the perusal, बहुत क्लोज रीडिंग से होनी चाहिए। That is not skimming and scanning only, it has to be, uh, researched. एक संशोधन के तौर पर ऐसी न्यूज़ को आपको देखना चाहिए और उसको ध्यान से पढ़ना चाहिए। आसाम स्कूल के बारे में हमने बात कर चुके हैं, no. Gujarat high court reject Teesta Setalvad bail plea. तो टिस्टा सेटलवाड आपको पता होनी चाहिए, who is Teesta Setalvad, a social activist जिनका नाम गोधरा में बहुत जोरों शोरों में चला और अब इनके ऊपर एक केस दाखिल कर दी गई है कि गोधरा में जिन लोगों के, आ, घर के लोग मर गए थे, यू नो, उनसे इन्होंने एक फोर्ज सिग्नेचर करा ली, यू नो, फोर्जरी का केस दाखिल हो गया अभी इनके ऊपर, फोर्स्ड सिग्नेचर्स कि इन्होंने फोर्ज किया और हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने वैसे इनको बेल दे दी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको फिर से हाई कोर्ट में जाना पड़ेगा और गुजरात हाई कोर्ट ने इन्हें अब बेल देने से इनकार कर दिया है। ये नैरेटिव आपको समझना पड़ेगा कि Godhra was a kind of a stigma on Narendra Modi, जिनसे, जिन, जिनमें उनको अब क्लीन चिट मिल गई है। तो in a setback of social activist Teesta Setalvad, the Gujarat High Court on Saturday rejected the regular bail plea and uh, directed her to surrender immediately. अब उनको इमीडिएट सरेंडर होने के लिए कहा गया है, you know, so she can be, uh, detained well. तो आपको ये गोधरा कांड जो है, टिस्टा सेटलवाड जो सोशल एक्टिविस्ट है, उन्होंने जो किया, ये बातें पता होना ज़रूरी है because they were the very major events in our country, no, बहुत मेजर इवेंट्स के तौर पर उनकी तरफ देखा जाता है। Another is the thing, SC bench split on granting interim protection to Teesta, no, तो एससी ने जबकि इसको दे दिया है, मैंने पहले ही कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने उनको इंटरिम प्रोटेक्शन दे दिया, इंटरिम बेल दे दी है। The another things are there, opposition deceiving poor people with false guarantees. तो अपोजिशन जो भी मध्य प्रदेश के इलेक्शन के ताल्लुक से बात चल रही थी, अपोजिशन ने बोल दिया है भाई कि हंड्रेड यूनिट तक बिजली फ्री रहेगी, दो हंड्रेड, टू हंड्रेड यूनिट के आगे हाफ बिजली रहेगी एंड लाइक दिस ओनली। तो वो बोल रहे हैं कि ये जो गारंटीज है, यू नो, मोदी साहब कह रहे हैं कि ये सारी जो गारंटीज हैं ये फॉल्स गारंटीज है और वो चीट कर रहे हैं गरीबों को। वो गरीब वो ऐसे कह रहे हैं कि there is one slogan he has used here in the news, कैसे कहेंगे हम, गरीब पर चोट और नियत में खोट। नो, आपको तो पता है कि बातें बनाने में, बातें करने में, स्लोगन बनाने में बीजेपी का और ख़ास करके नरेंद्र मोदी जी का कोई हाथ नहीं पकड़ सकता। सो, गरीब, गरीब पर चोट और नियत में खोट, इस तरीके से उन्होंने एक स्लोगन बना दिया है अगेंस्ट कांग्रेस पार्टी, जिन्होंने गारंटी दी है, यू नो। अब ये बहुत चल रहा है, this is what called रेवड़ी, इसको रेवड़ी कहा जाता है। जो इन्होंने इस वर्ड का इस्तेमाल फिर से किया कि रेवड़ी देने में लगे हुए हैं, तो रेवड़ी देने में लगे हुए दिल्ली की सरकार ने भी वही किया, पंजाब की सरकार ने किया, हर सरकार वही करती है कि कुछ ना कुछ तो लॉलीपॉप दिखाती है जनता को, ताकि जनता को आ, अपने तरफ कर सके, अपने फेवर में ले सके, वोट में कन्वर्ट कर सके। तो इस तरीके से एमपी के इलेक्शन के ताल्लुक से ये बात हुई है, जिसके ऊपर तंज कसा है आ, और अटैक किया है पीएम मोदी साहब ने। Again there is one another thing, in the blink of an eye survivors of Buldhana bus accident relive ordeal. तो ये भी बात हम देख चुके हैं, no, we have already seen this. India at sixty six hundred sixty four animal species, ये भी एक आम चीज तौर पर है। ओडिशा रिकॉर्ड्स 57 डेट्स और ऐसी कुछ चीज़ें हैं। अब मैं आपको एंड की तरफ लेकर जा रहा हूँ कि जब हम आ, किन्हीं चीज़ों को देखते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, तो न्यूज़पेपर में तीन तरीके की चीज़ें होनी चाहिए। एक, कुछ ऐसी न्यूज़ होती है जिनको बिल्कुल नहीं भी पढ़ा जाता है तो भी चल सकता है।
सेकेंड न्यूज़ ऐसी होती है जिनको, जिनका टाइटल भी अगर आप पढ़ लेते हो, टाइटल पढ़कर एक सरसरी स्कीमिंग एंड स्कैमिंग कर लेते हो तब भी चल जाता है। And there are some news जिनका खास कॉन्टेक्स्ट होता है, खास कॉन्टेक्स्ट उनका एडिटोरियल के साथ भी होता है, खास कॉन्टेक्स्ट उनका आर्टिकल्स के साथ भी होता है और खास कॉन्टेक्स्ट उनका एक बहुत बड़े पास्ट के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो वो बातें हमें पता होनी चाहिए and newspaper is the best way to know this things. फिर हम यहाँ पर आते हैं कुछ इंटरनेशनल अफेयर्स को लेकर बातें हैं। And after this we shall go for the sport things of sports. और स्पोर्ट्स में हमें फिर देखना पड़ता है कि what are the things. तो ये तो आपको पता है कि what is going on nowadays. No growth peace to help H D F C. Yeah, there are some sport events at the end, और फिर page number 18 will be ended here with the sport things. तो I will request you कि आप कंटेंट को देखें और समझे कि whether I should read this और नॉट. अगर आप रीड कर रहे हो तो उसके कॉन्टेक्स्ट को समझे and along with this content and context आपको उसके नैरेटिव को भी समझना चाहिए, क्योंकि नैरेटिव को समझना आपकी अपनी समझ के लिए, आपकी कॉमन सेंस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। So with this I will stop here. हम फिर कभी और किन्हीं चीज़ों का जिक्र करेंगे कि किस तरह का भाषा का प्रयोग होता है, किस तरह का वोकेबलरी का प्रयोग होता है, कौन सा grammar यूज़ किया जाता है। इन सब बातों को हम रोज़मर्रा के हमारे एडिटोरियल सेशंस में ज़रूर देखेंगे। तब तक के लिए अ, अब हम रुकते हैं और फिर हम कल मिलेंगे ज़रूर in the editorial session as such. So keep reading, keep studying and get success. Thank you very much.